So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं एनआईटी के Fees Structure के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट jee main 2024 के लिए अपेयर हुए हैं, तो फ्रेंड्स जब आप लोग का रिजल्ट आ जाता है, अगर उसके बेसिस पर आपको एनआईटी में आपको एडमिशन मिल जाता है, तो आपको एक पहले से जानकारी होना चाहिए कि आपको अगर एनआईटी में जा रहे हो तो आपको कितना फीस आपको चारों साल का लगने वाला है। मैं सेमेस्टर वाइज भी बताऊंगा कितना आपको हॉस्टल फी लगेगा, कितना आपको ट्यूशन फी है, जो भी वहां का रिक्वायरमेंट होता है सारा मैं बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जब तक आप लोग का एडमिशन नहीं हो जाता है तब तक आप लोग का हेल्प मिलता रहेगा। तो अभी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे प्रेस कर ले रहिए। और फ्रेंड्स मेरे व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन रहिएगा, ताकि जो भी नोटिफिकेशन आता है इस पीडीएफ को मैं भी उस ग्रुप में डाल दूंगा, तो वहां से भी देख सकते हो। जितना भी आई I Ts है, ट्रिपल I Ts है, सारा के मैं Fees Structure मैं वहां पर डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप लोग ज्वाइन हो जाइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके ऑफिशियल ग्रुप से मैंने निकाला हूं एनआईटी का, जो कि दिल्ली का है। तो इसका Fees Structure क्या रहने वाला है, इसी के बेसिस पर आपको जितने भी आपको NITs हैं उसमें आपको पता चल जाएगा। एकेडमिक ईयर जैसे कि इक्कीस बाईस के लिए था तो उससे ही रहता है, आपको बदलेगा नहीं। तो यहाँ तो कि वर्क कैटेगरी है और यहाँ पर अप्लीकेबिलिटी है क्या है। तो देखिए अगर आप जनरल से हो तो फ्रेंड्स अगर आपका फैमिली इनकम आपका वन लाख से बिलो है यानी कम है, अगर आप ओबीसी के स्टूडेंट है तो आपको वन लाख से बिलो है आपका इनकम, फैमिली इनकम। उसी तरह से ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी, अगर आपको वन लाख से आपको कम है फी, यानी कि आपका जो भी इनकम है पेरेंट्स का, तो आपको बेसिस पर मैं बता देता हूं कि आपको कितना फी लगने वाला है। ओके, तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि आपको सेमेस्टर बाय आपको यहां पर दिया गया है हेड ऑफ फीस, यानी first semester, second semester, third semester, fourth semester, five, six, seven, eight और टोटल फी। तो यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप में बता देता हूँ, बस आप लोग लास्ट तक बने रहिए। तो सबसे पहले आपको जो एडमिशन का जो प्रोसेस होता है, जैसे आप एंट्री लेते हो तो एडमिशन फी आपको लगता है वहां पर, जो कि दो हजार रुपया आपको देना पड़ता है। तो आप समझ सकते हो कि दो हजार पर सेमेस्टर के हिसाब से आपको लगेगा। आठ में आठों सेमेस्टर तो आपको सोलह हजार रुपया आपको यहाँ पर पे करना होगा। अब बात आ जाता है ट्यूशन फी का। तो फ्रेंड्स अगर आपका फैमिली इनकम एक लाख से कम है तो आपको फी जो कि है माफ हो जाता है एवरी ईयर या एवरी सेमेस्टर बोल सकते हो। तो यहाँ पर आपको कोई चार्ज आपको नहीं लगेगा, कोई फीस नहीं लगेगा आपको ट्यूशन फी आपको अगर एक लाख से फैमिली इनकम कम है तो। अब मैं बता देता हूं कि जिनका एक लाख से फैमिली इनकम पांच लाख के बीच में है तो आपको उनका टू बाई थ्री हो जाता है, यानी कि अगर एक लाख रुपया लग रहा है तो आपको थर्टी थ्री थाउजेंड आपको पे करना होगा। अगर आप फाइव लाख से ऊपर के आपको इनकम आता है तो फ्रेंड्स आपको पूरा के पूरा आपको ट्यूशन फी देना होगा, बाकी सारा चीज आपको सेम रहेगा, इसमें दो मत नहीं है। तो आपको केवल केवल आपको जो है ट्यूशन फी में माफ होता है, जो भी स्टूडेंट का जो रिजर्वेशन मिलता है उसके अकॉर्डिंग। ओके, तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ क्योंकि थोड़ा वीडियो लंबा होने वाला है, तो आप लोग लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको कोई भी क्वायरी नहीं बचेगा, इसमें आपको समझ आना है तो। तो उसके बाद आप देख सकते हो अगर इंस्टीट्यूट में फिर जाते हो फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट फी लगता है, जिसमें आपको डेवलपमेंट फी लगता है। तो आप सेमेस्टर बाय देख सकते हो पाँच हजार पाँच हजार करके आपको टोटल जो कि है चालीस हजार रुपया यहाँ पर आपको लग जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि लाइब्रेरी एंड बुक का आपको पेमेंट करना होता है, तो पंद्रह पंद्रह सौ रुपया आपको करके बारह हजार रुपया आपको जो कि टोटल हो जाता है। उसी तरह से कंप्यूटर इंटरनेट वगैरह चलाओगे तो उसका सब चीजें आपको यहाँ पर जोड़ लेता है, तो बारह हजार यहाँ पर भी। स्पोर्ट्स और आर्ट सोसाइटी जो भी होगा वहां पर उसके लिए आपको पर, पर सेमेस्टर देख सकते हो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज लगेंगे, तो टोटल हो गया बीस हजार रुपया यहाँ पर हो जाएगा। फिर स्टूडेंट वेलफेयर के लिए देख सकते हो कि एवरी सेमेस्टर आपको लगेंगे वन थाउजेंड, तो टोटल हो गया आठ हजार रुपया यहाँ पर भी। फिर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट के लिए कुछ भी आपको वहां पर करवाए जाएंगे, ट्रेनिंग करवाते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपया पर सेमेस्टर के हिसाब से लगेगा, तो बारह हजार रुपया यहाँ पर देना होगा। एग्जामिनेशन फी आपको एवरी सेमेस्टर फिफ्टीन सौ रुपया लगता है, तो आपको यहाँ पर हो जाएगा जो कि बारह हजार रुपया। तो टोटल जो है आपका इंस्टीट्यूट को मिला दिया जाए तो आपको एक लाख सोलह हजार रुपया आपको पे करना होता है आपका इंस्टीट्यूट का जो फी है वो। अब मैं यहाँ पर नीचे जाकर और बताता हूँ कि आपको कितना इंश्योरेंस वगैरह फी आपको वन थाउजेंड है, तो चार हजार आपको एवरी ईयर के अकॉर्डिंग लगता है, तो चार हजार रुपया हो गया। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि आपको जब आप एडमिशन लेते हो तो आपको देना होता है काउंसलिंग फी। काउंसलिंग फी जो कि आपको चालीस हजार रुपया होता है, तो उसमें देख सकते हो क्या क्या आपको मिला हुआ रहते हैं। इंस्टीट्यूट कॉशन मनी जो कि रिफंडेबल होता है, जो कि बीस हजार रुपया आपको जब आपका डिग्री मिल जाता है तो आपको सही सलामत जो भी आपका कुछ गड़बड़ी नहीं किए हो तो आपको बीस हजार रुपया जो कि फिर रिटर्न कर देते हैं, यानी कि रिफंडेबल होता है। उसके बाद एल्यूमिनी एसोसिएशन मेंबरशिप के लिए आपको वन थाउजेंड है, आइडेंटिटी कार्ड वगैरह दो सौ रुपया, तो टोटल आपको यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज आपको यहाँ पर पे करना होता है। तो टोटल मान लेते हैं कि एबीसी जो भी यहाँ पर खर्चा वगैरह सारा के हटा दिया जाए, जैसे कि आपको एडमिशन के टाइम आपको फोर्टी थाउजेंड रुपये लगते हैं तो इसी का लगता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अड़तीस हजार सात सौ रुपया यहाँ पर पहले से one payment fee admission time हमको ले लिया जाता है।
ओके, तो अब मैं दिखा देता हूं आपको कि हॉस्टल वगैरह फी का कितना है, खर्चा आपको पड़ जाएगा। ओके, तो उससे पहले एक ऐसा यूनिवर्सिटी के बारे में बता देता हूं जो कि आपको जो है RIT Roorkee है। इसका एडमिशन ओपन है फ्रेंड्स। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी के बारे में बात करूं तो क्लास ट्वेल्थ में आपको 60% आपको पीसीएम सब्जेक्ट के साथ आपको पास आउट होना होगा फिजिक्स केमिस्ट्री में। इसका एस्टेब्लिश की मैं बात करूं फ्रेंड्स तो 2005 में इसका एस्टेब्लिश हुआ है और यहाँ पर आपको 30 एकर्स में ये फैला हुआ है। और इसके अफिलिएशन के मैं बात करूँ फ्रेंड्स तो Uttarakhand टेक्निकल यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है। उसके बाद इसका जो कि हाई पैकेज की मैं बात करूं फ्रेंड्स तो 36 लाख एलपीए गया है जो कि यहाँ का कंप्यूटर साइंस का। तो इसमें आपके बाद इसके कंपनी के बात करूं कि कौन कौन से कंपनी यहाँ पर विजिट करते हैं तो आईबीएम हो गया, आपको विप्रो हो गया, फिर उसके बाद गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, फिर बायजूस हो गया, ये सब यहाँ पर जो कि कंपनी विजिट करते हैं। तो आपको एडमिशन लेना चाहिए। और इसका पर ईयर का फी मैं बताऊं तो डेढ़ लाख है, तो टोटल आपको वही आपको सात आठ लाख तक आपको लोग को फी आपको बीटेक के लिए है। तो आप लोग का जो भी क्वायरी है, क्वेश्चन है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, तो वहां से आप अप्लाई करिए। सबसे पहले फॉर्म फिलअप करना होगा, तो आप उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, तो जल्दी से जाइए उसका लिंक ओपन कीजिए और देखिए उसका। ओके, और कोई भी क्वायरी है तो वहां पर नंबर वगैरह दिया हुआ है तो आप कर सकते हैं। तो अब मैं बता देता हूं फ्रेंड्स के हॉस्टल फी वगैरह के बारे में, तो फैसिलिटी क्या मिलता है। तो हॉस्टल फी का आपको जो चार्जेज लगते हैं आपको यहाँ पर मैं बता देता हूं कि आपको एवरी सेमेस्टर जो है आपको अट्ठारह हजार रुपया लगता है। तो टोटल आप यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आपको टोटल जो है फाइनल ईयर यानी कि एक लाख चौवालीस हजार रुपया आपको लगने वाले हैं आपको टोटल हॉस्टल फी वगैरह। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो हॉस्टल कौशन मनी हो गया, मेस सेक्रेटरी हो गया, रिफंडेबल ये होता है। डिग्री जब आपको मिलेगा कंप्लीट होगा तो ये आपको रिफंड कर देगा, जिसमें हॉस्टल सेक्रेटरी फी टेन थाउजेंड है, मेस सेक्रेटरी फी टेन थाउजेंड है, यानी टोटल बीस हजार है। तो अब मैं बात कर लेता हूं कि टोटल कितना आपको फी लगने वाला है पूरे बीटेक चार साल जब करोगे तो टोटल कितना फी लगेगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि तीन लाख इक्कीस हजार दो सौ रुपया आपको टोटल फी आपको लगने वाला है एडमिशन से लेकर लास्ट आपको डिग्री मिलने तक, यानी कि बीटेक का खर्चा एनआईटी का है साढ़े तीन लाख अप्रोक्सीमेट बोल सकते हो, क्योंकि थोड़ा बहुत आप तो इधर उधर करेंगे ही, थोड़ा खर्चा आपको बढ़ जाता है बीटेक में। तो आपको साढ़े तीन लाख के अप्रोक्सीमेट अगर आपका फैमिली इनकम एक लाख से कम है तो, और वही आप लोग का फैमिली इनकम एक लाख से लेकर पांच लाख के बीच में आता है तो वही आपको चला जाएगा साढ़े चार लाख तक, और वही आपको पांच लाख से एबव है आपका फैमिली इनकम तो वही आपको साढ़े पांच लाख तक आपको चला जाएगा। तो इस तरह से आपको मैंने बता दिया पूरे NITs के कि अगर इतना आपको फी रहता है तब आपको एनआईटी जो कि आपको मिल जाएगा, तो आप एडमिशन फाइनली यही आप लोग का Fees Structure रहने वाला है। ओके, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और कोई भी क्वायरी है, क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। तो चलते हैं, thank you so much friends.